नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz. आज के वीडियो में हम कंपेयर करेंगे लूसेंट के सामान्य ज्ञान और किरण के सामान्य ज्ञान के बुक को कंपेयर करेंगे। दोनों जीके के बुक में से कौन सा जीके का बुक ज़्यादा बेहतर है, कौन सा आपको लेना चाहिए, इस वीडियो में आप लोग को पता चल जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट है दोस्तों कि अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और दोनों बुक को हम देख लेते हैं कि कौन से बुक में क्या स्पेशल आपको देखने को मिलेगा, कौन सा बुक आपके लिए बेहतर होगा आपके एग्जाम की तैयारी के लिए। सबसे पहले हम बात करते हैं किरण के बुक के बारे में। लूसेंट के बुक के बारे में हम बाद में बात करेंगे क्योंकि मुझे लगता है कि लूसेंट का बुक सभी के पास होगा। किरण के बुक के पहले बारे में हम जान लेते हैं क्या इसमें स्पेशल दिया हुआ है। सबसे पहले इसमें आप देख सकते हैं वन लाइनर अप्रोच है जो कि लूसेंट में भी देखने को मिलता है, वन लाइनर अप्रोच है और एनसीईआरटी पे आधारित ये दोनों बुक है, लूसेंट भी और किरण भी। और यहाँ पे आपको जो खास बात देखने को मिलेगा कि ये एक फैक्ट डिक्शनरी है, इसमें आपको फैक्ट ज़्यादा देखने को मिलेंगे जो कि परीक्षा उपयोगी होते हैं। और ये एक अच्छा बुक है दोस्तों, ठीक ठाक बुक है। इसमें आपको अगर याद कर सकते हैं तो ये आपके लिए आपके लिए डेटा को बहुत ही अच्छे से अरेंज करके इन्होंने दिया हुआ है, जो भी बच्चे याद कर सकते हैं। अगर आपको याद करने में माहिर है तो ये बुक ले सकते हैं। इस बुक में पूरे के पूरे जीके को एक अलग अंदाज में कवर किया गया है। आज़ादी से लेकर अब तक के मुख्यमंत्री आपको देखने को मिल जाएंगे। और इस बुक का अगर एमआरपी के बारे में बात करें तो इस बुक का एमआरपी है दो सौ उनचालीस रुपये। नंबर ऑफ पेज को पहले हम देख लेते हैं तो नंबर ऑफ पेज इसमें देख सकते हैं नौ सौ बानवे पेज है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब इसमें डेटा बहुत ज़्यादा दिया होगा, ठीक है। नौ सौ बानवे पेज मतलब डेटा बहुत ज़्यादा है। अब देखिएगा एक ही चीज़ को, ये बुक मोटा होने का कारण मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा। दो सौ उनचालीस रुपये तो एमआरपी है जिस पे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। अलग अलग जगह पे अलग अलग डिस्काउंट आपको देखने को मिलेगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर ये बुक आपको परचेज करना होगा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है ना, आप वहां से परचेज कर सकते हैं। चलिए इस बुक के बारे में हम जान लेते हैं। तो इस बुक में आपको जो खास बात देखने को मिलेगा, भारत का इतिहास है। अब भारत के इतिहास में देख सकते हैं हर एक चीज़ को बेहतरीन तरीके से इन्होंने कवर किया है, ठीक है। उसके बाद देखने को मिलेगा आधुनिक भारत है। अब भारत का इतिहास बोला गया तो प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत एक साथ है। आधुनिक भारत के प्रमुख युद्ध है आपको देखने को मिलेगा एक दृष्टि में, यूरोपीय आगमन, सभी के बारे में बात करेंगे अभी। उसके बाद विश्व का इतिहास हो गया। उसके बाद आप देखेंगे भारतीय कला संस्कृति, उसके बाद भारतीय राज्य व्यवस्था एवं संविधान, उसके बाद अगर आप बात करें तो भूगोल, उसके बाद इसमें भारत का भूगोल भी है, विश्व का भूगोल भी है। उसके बाद इसके बाद देखिएगा भारतीय अर्थव्यवस्था, इंडियन इकोनॉमी है, सामान्य विज्ञान है जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीनों को बेहतरीन तरीके से कवर किया गया है। जीव विज्ञान है, जंतु विज्ञान है, एक ही पार्ट हो गया। और ये जीव विज्ञान के सब पार्ट है। वनस्पति विज्ञान हो गया, कृषि एवं पशुपालन अलग से हो गया, इन्वायरमेंट दिया हुआ है। उसके बाद साइंस और टेक देखने को मिलेगा, उसके बाद कंप्यूटर देखने को मिलेगा और लास्ट में आपको हम यहाँ देखेंगे तो जनरल नॉलेज आपको देखने को मिलेगा, पारंपरिक सामान्य ज्ञान, पुरस्कार, एक परिचय, लेखन, पुस्तक लेखन, संक्षिप्त मतलब शॉर्ट फॉर्म, उसके बाद खेल कूद और उसके बाद राज्यों के बारे में। इसमें एक खास बात देखने को मिलेगा जो कि लूसेंट में आपको देखने को नहीं मिलेगा। राज्यों के बारे में उन उनतीस राज्य और सात केंद्र शासित, ये थोड़ा देख लीजिएगा, अट्ठाईस हो गया अब। इसमें जो नया एडिशन आएगा उसमें उनतीस राज्य और आठ उनतीस, अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित के यूटी के बारे में आपको डिटेल में जानकारी देखने को मिलेगा। तो ये बेहतरीन है जो कि आपको लूसेंट में देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद परिशिष्ट बी में देखिएगा, कुछ और भी आपको रिजर्व बैंक हो गया, राज्यों की महिला मुख्यमंत्री, लोकसभा, स्टैटिक पॉइंट आपको कुछ देखने को मिल जाएगा यहाँ पे, जो कि आपके एग्जाम के लिए उपयोगी है। तो इस बुक में हर एक चीज़ को बेहतरीन तरीके से कवर किया गया है, कुछ भी आपका जीके में बचने वाला नहीं है इस बुक में। अगर इस बुक को आप देखते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है आपको। अब यहाँ बात करें अगर हम इतिहास के बारे में, तो इतिहास में देखिएगा भारत का इतिहास जैसे जैसे क्लासीफाई किया गया, हर एक चीज़ को क्लासीफाई करके बताया गया है कि कहाँ से कौन सा पॉइंट निकला। अब यहाँ से निकल के ऐतिहासिक काल में प्राचीन भारत आ गया, मध्यकालीन भारत हो गया, आधुनिक भारत हो गया। अब उसमें भी कैसे कैसे विभाजन हुआ है, सब चीज़ को क्लासीफाई करके बहुत ही अच्छे तरीके से बताया, तो आप याद कर सकते हैं, समझ सकते हैं। अब यहाँ देखिए कुछ फैक्ट दिया हुआ है इस बुक में, यही खास है जो कि लूसेंट से अलग बनाता है। लूसेंट में इस तरह का नहीं दिया है, लूसेंट में केवल टॉपिक वाइज थ्योरी दे दिया और कुछ भी अलग देखने को नहीं मिलेगा, बट इस बुक में आपको काफ़ी कुछ अलग देखने को मिलेगा, एक्स्ट्रा मिल जाएगा। भारतीय इतिहास की महत्वपूर्ण तिथि आपको देखने को मिलेगी, तो तिथि पूछा जाता है तो एक जगह हर एक तिथि को दे दिया गया है भारतीय इतिहास का। मतलब यहाँ देख सकते हैं जो भी इम्पोर्टेंट है, मतलब बीसी से लेके बिफोर क्राइस्ट और एडी से एडी और बीसी दोनों को कवर किया गया है। और देख सकते हैं उन्नीस सौ आ गया, मतलब जो नया है जो पुराना है सबको अच्छे तरीके से कवर किया गया है। युद्ध को, कौन सा युद्ध कब हुआ, कौन सा समझौता कब हुआ, सब एक जगह देखने को मिलेगा। उसके बाद देखेंगे प्राचीन इतिहास के स्रोत आपको देखने को मिलेंगे। ये थ्योरी वाला पोर्शन हो गया, और थ्योरी देखिए लूसेंट के जैसा ही इन्होंने लिखा हुआ है, कुछ अलग आपको देखने को नहीं मिलेगा थ्योरी। मतलब लूसेंट का थ्योरी पढ़िए चाहे इसका पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। आप देख सकते हैं टेबल भी आपको देखने को मिलेगा अभिलेख के बारे में, ठीक है, और थ्योरी तो आपको देखने को मिलेगा ही। उसके बाद आप वेद के बारे में, मध्यकालीन भारत को काफ़ी अच्छे से इन्होंने बताया है। मध्यकालीन भारत मैंने देखा है, लूसेंट में आपको गुलाम वंश में ही विभाजन नहीं किया है। गुलाम वंश में अगर आप देखेंगे लूसेंट में तो वहाँ विभाजन देखने को नहीं मिलता है, बट इस बुक में आपको विभाजन देखने को मिलता है। टॉपिक को बांटा गया है, सब टॉपिक में टॉपिक को बांटा बांटा गया है, जिससे आपको पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा सुविधा होगी। तो इस बुक को आप पढ़ेंगे तो देख सकते हैं हर एक जगह फैक्ट देखने को मिलेगा। जैसे ये फैक्ट देखिएगा, सिंधु घाटी, सिंधु सभ्यता के उत्खनन स्थल एवं उनकी तिथि, ठीक है ना।
ईयर दिया हुआ है। फिर अन्य महत्वपूर्ण स्थल कहाँ कहाँ, मतलब हर एक चीज़ आपको फैक्ट देखने को मिलने वाला है इस बुक में। हर जगह आपको टेबल देखने को मिलेगा और लूसेंट से ज़्यादा फैक्ट इस बुक में देखने को मिलेगा। बुक बहुत मोटा है दोस्तों, काफ़ी कुछ है आपको पढ़ना पड़ेगा, मतलब एक्स्ट्रा दिया हुआ है इसमें, काफ़ी कुछ आपको एक्स्ट्रा दिया हुआ है। आ, तो आपको अगर वन डे एग्जाम की तैयारी करते हैं तो ये बुक ले सकते हैं, ठीक है। अब अगर, अगर हम मैं दिखाए यहाँ मध्यकालीन भारत भी इसी में दिया हुआ है पहले पार्ट में, तो ये राष्ट्रकूट वंश हो गया, ठीक है। अब मुगल साम्राज्य का देखिए विस्तार, देखिए मुगल साम्राज्य, उससे पहले मुगल साम्राज्य को तो उन्होंने काफ़ी अच्छे से क्लासीफाई किया है और इसी हिसाब से टॉपिक को भी सजा के इन्होंने लिखा है, ठीक है ना। दिखाता हूँ मैं आपको टॉपिक। हुमायूं आ गया सबसे पहले, हुमायूं का शासनकाल कब से कब तक था वो बताया गया। उसके बाद शेरशाह सूरी आया, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगा कब से कब तक था। बट लूसेंट में कहीं कहीं पे जो विभाजन है टॉपिक का वो अच्छे से नहीं किया गया है। जैसे मध्यकालीन भारत में भी इसमें काफ़ी अच्छे तरीके से सब चीज़ कवर किया गया है। मैं दिखाता हूँ, लोधी वंश हो गया, तुगलक वंश हो गया, खिलजी वंश हो गया, ये देखिए गुलाम वंश को भी अच्छे तरीके से कवर किया गया, बट इतने अच्छे तरीके से गुलाम वंश को कवर नहीं किया गया लूसेंट के अंदर में। गयासुद्दीन बलबन का आप देखेंगे लूसेंट में पढ़ेंगे तो उसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल आपको देखने को नहीं मिलेगा। इन्होंने अरेंज किया है। सबसे अच्छा बात मुझे ये लगता है कि इन्होंने अरेंज किया, हर एक शासक के बारे में आपको पता चलेगा कि किसके बाद कौन सा शासक रहा, कब तक रहा और उनकी उपलब्धियों के बारे में। तो लूसेंट से बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा आपको देखने को मिलने वाला है इस बुक में। तो ये बुक आप बिना सोचे ले सकते हैं, मतलब ले सकते हैं इस बुक को, आपके आपके ऊपर है। मैं आपको सजेस्ट कर, करूँगा इस बुक को, ठीक है। लूसेंट से कंपेयर करने की तुलना में मैं बता रहा हूँ कि लूसेंट के तुलना में इस बुक में क्या खास है। तो इस बुक में आप देख सकते हैं हर एक जगह कुछ आपको स्टैटिक पॉइंट देखने को मिल जाएंगे। और ज़्यादा आर्टिकल को देखिए, आर्टिकल को कितने अच्छे तरीके से इन्होंने भाग में विभाजित किया हुआ है। तो ये पॉलिटी भी इसका बहुत ज़्यादा अच्छा है। भारतीय संविधान देखिए, भाग वन में कौन का कौन कौन से आर्टिकल आते हैं, फिर भाग दो में कौन पाँच से ग्यारह तक आते हैं, कौन कौन से आते हैं, सब चीज़ को अच्छे से इन्होंने बताया हुआ है, ठीक है। आपको स्टैटिक पॉइंट भी देखने को मिल जाएगा और सजा के चीज़ों को सजा के लिखा हुआ है, ठीक है, चीज़ों को सजा के लिखा हुआ है। तो लूसेंट को तो पढ़ सकते हैं क्योंकि लूसेंट में जो पॉइंट दिए होते हैं वो शायद किसी बुक में आपको देखने नहीं मिलेंगे, बट ये बुक में आपको लूसेंट से एक्स्ट्रा देखने को मिलेगा, ठीक है ना। ये बुक आपके लिए काम करेगा। मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। ये देखिए, जैसे झारखंड राज्य के बारे में दिया हुआ है, ये स्टेट जीके हो गया, तो झारखंड राज्य के बारे में एक परिचय दे दिया और झारखंड राज्य के बारे में छोटे से मतलब कम नहीं दिया गया, जितना भी इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा सब चीज़ दिया गया। जैसे देखिए प्रशास प्रशासनिक संरचना कैसा है, उसके बाद स्थापना वर्ष जो झारखंड में कंपनी है उसके बारे में और हर एक चीज़ के बारे में डिटेल में आ, मिट्टी के बारे में बताया गया है। मतलब झारखंड को बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने कवर किया, आंदोलन को कवर किया, झारखंड के आंदोलन को। उसके बाद अगर देखेंगे तो पर्यटन स्थल को कवर किया है, मतलब पूरा झारखंड का जीके आपको शॉर्ट में देखने को मिल जाएगा इस बुक में। तो एक ही बुक में आपको स्टेट जीके भी देखने को मिल जाएगा। जैसे देखिए मध्य प्रदेश का जीके है तो मध्य प्रदेश की भी जीके में इन्होंने शॉर्ट में ख़त्म नहीं किया। बहुत बुक ऐसे देखने को मिलेंगे जिसमें शॉर्ट में ख़त्म कर देता है, बट इन्होंने हर एक टॉपिक को दिया हुआ है। मतलब स्टेट जीके आपको पूरा बेसिक करवा देगा ये बुक, ठीक है ना। तो ये बुक स्टेट जीके के लिए भी बेहतरीन है, बेसिक आप स्टेट के बारे में जान सकते हैं। और जीके मतलब क्या, पूरा इंडिया के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। तो ये बुक दोस्तों अच्छा है, चाहे तो आप ले सकते हैं। इस बुक का जो साइंस है कंपेयर करें लूसेंट की तुलना में तो मुझे फार बेटर लगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा इसका साइंस है लूसेंट के तुलना में, ठीक है। तो इस बुक के साइंस को आप पढ़ सकते हैं, लूसेंट से काफ़ी अच्छा है, फिगर आपको देखने को मिलेगा और हर एक पॉइंट को, हर एक टॉपिक को अच्छे तरीके से इन्होंने कवर किया है, ठीक है। क्लासीफाई किया हुआ है, जहाँ फिगर चाहिए वहाँ फिगर दिया हुआ है, टेबल चाहिए टेबल दिया हुआ है, जगह जगह आपको टेबल देखने को मिलेगा। और प्रिंटिंग क्वालिटी भी अच्छा है, मुझे लगता है कि लूसेंट से ज़्यादा अच्छा है प्रिंटिंग क्वालिटी, और ये बुक बेहतर है, ठीक है, आप ले सकते हैं, देख सकते हैं हर एक चीज़ आपको दे, दे यहाँ देखने को मिल रहा है यहाँ पे। तो बेहतर बुक है दोस्तों, आप इस बुक को ले सकते हैं। लूसेंट से ज़्यादा इसमें आपको नॉलेज देखने को मिलेगा, ठीक है, लूसेंट से ज़्यादा इसमें नॉलेज देखने को मिलेगा, तो इस बुक को ले सकते हैं। दोनों का प्राइस में चालीस पचास रुपये का अंतर होगा, ये पचास रुपये महंगा होगा लूसेंट की तुलना में, बट ज़्यादा मटेरियल भी है, एक हज़ार पेज है इसमें लगभग, ठीक है। अब लूसेंट के बारे में बात करें तो लूसेंट तो सभी के पास होगा, जिनके पास नहीं है वो देख ले। तो लूसेंट में आपको क्या देखने को मिलेगा, स्ट्रेट जी के तो देखने को मिलेगा नहीं। आपको सबसे पहले इसका दाम दिखा दूँ, एक सौ छियासी रुपये है, जिस पे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह। लूसेंट में जो टॉपिक है उनको अरेंज सही से नहीं किया गया, यहाँ देख सकते हैं कि प्राचीन भारत दिया गया, आधुनिक मध्यकालीन भारत दिया गया, बट इनका पेज नंबर नहीं बताया गया। केवल पेज नंबर बता दिया गया कि इतिहास जो है एक से चौंसठ पेज में है, भूगोल आपका पैंसठ से एक सौ चौबीस पेज में है, तो ऐसे बताया गया है। अर्थव्यवस्था आपका एक सौ पच्चीस से एक सौ उनसठ पेज में, मतलब कौन सा टॉपिक कहाँ पे ये नहीं बताया गया आपको, ठीक है। स्टेट जी के आपको देखने को नहीं मिलेगा। साइंस इसका उतना अच्छा नहीं है, साइंस आपको पढ़ने में उतना मज़ा नहीं आने वाला है। और खेल कूद कंप्यूटर इसमें देखने को मिलेगा, ठीक है। और यहाँ देख सकते हैं इस बुक को मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ा हुआ है। तो बुक में जो पॉइंट है वो ठीक ठाक है, बट चीज़ों को क्लासीफाई सही तरीके से इन्होंने नहीं किया हुआ है, ठीक है। पहली बार आप पढ़ना है, जल्दी आपको ख़त्म करना है, तो इस बुक को आप पढ़ सकते हैं, लूसेंट वाले बुक को। अब आधुनिक भारत, मध्यकालीन भारत में जाएंगे तो गुलाम वंश में बहुत ज़्यादा डिटेल आपको देखने को नहीं मिलेगा और बहुत ही ज़्यादा क्लास मतलब टॉपिक को डिवाइड नहीं किया गया, एक साथ लिख दिया गया टॉपिक को, जिससे आपको बहुत ज़्यादा लिंक नहीं कर पाएंगे एक टॉपिक को दूसरे टॉपिक से, तो ये नुकसान है लूसेंट में।
ठीक ठाक बुक है, मोटा मोटी ठीक ठाक बुक है, एक दो बार आप रीड कीजिए, बट इसके अलावा भी दूसरा बुक आपको चाहिए जीके का। केवल इस पर आप आधारित अब नहीं हो सकते हैं क्योंकि इससे बाहर भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। देख सकते हैं कि पूरा मैंने कलर किया हुआ है और बिल्कुल अच्छे तरीके से इस बुक को मैंने पढ़ा हुआ है और बहुत पढ़ा हुआ है, ठीक है ना। तो इस बुक को साइंस मैंने देखा, साइंस इस बुक को मैं ज़्यादा मैंने नहीं पढ़ा, अच्छा नहीं लगा मुझे, ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आया, तो साइंस का मैंने दूसरा ऑप्शन तैयार किया है। कुछ कुछ टॉपिक साइंस का आपको समझ में आएगा और फिगर बहुत कम है इस बुक में और साइंस और टेक में बहुत कम दिया हुआ है, ठीक है, साइंस और टेक में बहुत कम दिया हुआ है। तो इसका मुझे अच्छा नहीं लगता है कि चीज़ों को बेहतर तरीके से अरेंज करना चाहिए थे इनको। और थोड़ा सा ठीक ठाक बुक है, मतलब बीस से इसमें पेज जो है ना, नंबर ऑफ पेज देखेंगे तो कितना पेज है, 328 पेज है। नंबर ऑफ पेजेस कितना है यहाँ पे, 328 पेज है। और हर एक टॉपिक को लगभग कवर किया गया है, बट स्टेट जीके आपको देखने को नहीं मिलेगा। और ले सकते हैं, इस बुक को भी लेना चाहिए, एक बार आप इस बुक को पढ़िए। बट इसके अलावा कोई बुक लेना है तो आप किरण, दोनों में कंपेयर अगर करें तो दोनों में से मुझे बेहतर कौन सा लगता है, किरण का बुक मुझे अच्छा लगता है, तो आप चाहे तो किरण का बुक ले सकते हैं। इन दोनों के तुलना में किरण का ज़्यादा बेहतर बुक है क्योंकि इसमें डेटा जो है ना बहुत ज़्यादा दिया हुआ है, लूसेंट से ज़्यादा डेटा है और चीज़ों को अच्छे तरीके से अरेंज किया गया है। इसके तुलना में इसमें चीज़ों को अच्छे तरीके से अरेंज किया है। चलिए इस वीडियो में इतना ही। अब अगर किसी का कोई डाउट रह गया होगा तो आप लोग कमेंट करके मुझसे पूछिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.